तो भारत ने इस्वदेशी परमाणू मिसाइल पृत्वीटू का सफल पारिक्षन किया ओडीशा की चांदेपूर टेस्ट रेंज से आज सुभा नौ बच कर 56 मिनट पर मोबाईल लॉंचर के जरिये फायर की गई पृत्वीटू मिसाइल परमाणू हत्यार ले जा सकती है सथा से सथा पर मार करने में सक्षम पृत्वीटू मिसाइल की स्ट्राइक रेंज 350 किलोमेटर तक है दो प्रॉपिलर एंजिन वाली 500 से 1000 किलोग्राम वजनी हत्यार ले जाने में सक्षम है पृत्वी 2 अपने लक्षे को सटीक तरीके से निशाना बनाने के लिए अथ्यादूने क्रणाली का इस्तिमाल करती है और इसके साथ ही आपको ये भी बता दें कि इस 9 मीटर लंबी मिसाइल को साल 2003 में भारतिय सशस्तर बल में शामिल किया गया था ये पहली ऐसी मिसाइल है जोसे DRDO ने Integrated Guided Missile Development Program के तहत विक्सित किया है इससे पहले भारतिय सेना ने 18 अपरेल 2016 में पृत्वी 2 का सफल परिक्षण किया था इस वक्त दो परिक्षण किया जाने थी जिन में से एक कामियाब रहा था लेकिन अन्य किसी तकनीकी खामी के चलते नहीं किया किया था जसके बाद सेना ने 21 नवंबर 2016 में भी पृत्वी मिसाइल का दोहरा सफल परिक्षण किया था और एक बड़ी कामियाबी भारत के लिए